Hello dear students, laws of motion friction का एक और बेहतरीन question. A block of mass 2 kg on rough inclined plane making an angle 30 degree with the horizontal. The coefficient of static friction between the block and plane is 0.7. The frictional force on the block is. तो देखें कैसे सॉल्व करते हैं इसको। ये चार चॉइस दे रखी है इसकी। Solution, a block of mass 2 kg, mass block का मास दे रखा है आपको 2 kg, rough incline plane making angle 30 degree, ये हॉरिजॉन्टल है, ये इंक्लाइन प्लेन है, ये 30 डिग्री है, यहाँ पर एक ये ब्लॉक रखा है 2 केजी का, ठीक, सरफेस रफ है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे रखा है आपको mu 0.7। The frictional force on the block is, तो देखो इसका ये तो वेट हो गया टू जी, है ना, टू जी तो इसका ये वेट हो गया, नॉर्मल रिएक्शन हो गया आपका एन। तो इसके एक कंपोनेंट करें तो ये एंगल हो गया 30 डिग्री, ये हो गया आपका टू जी कॉस थर्टी और ये हो गया टू जी साइन थर्टी। तो यहाँ नॉर्मल फोर्स आ गया N is equal to two G cos thirty. इसीलिए जो इसको, इसीलिए अगर हम इसमें रेंज निकाल लें बेटा, रेंज निकाल लो जीरो टू स्टैटिक फ्रिक्शन की रेंज निकालो पहले, जिससे मालूम पड़े, जानते हो रेंज से क्या मालूम पड़ता है, इस रेंज से मालूम पड़ता है कि ब्लॉक चलेगा या रेस्ट में रहेगा। तो सबसे पहले ये पता करेंगे, अगर चलेगा तो काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा और, अ, रेस्ट में रहेगा तो स्टैटिक फ्रिक्शन आएगा, और स्टैटिक फ्रिक्शन अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है, और लिमिटिंग फ्रिक्शन होगा तो अप्लाइड फोर्स रिलेशन चेक करेंगे कैसा, कैसा लगेगा फोर्स, ठीक है। पहले भी इसको निकालो आप, म्यू एस इंटू एन, तो यहाँ तो ये जीरो हो गया, ये एफ एस हो गया और ये less than equal to mu S की जो वैल्यू आ रही है यहाँ पे, इस म्यू एस की जो वैल्यू आ रही है वो है 0.7 और एन की वैल्यू ये है two into nine point eight और कॉस थर्टी की value root three by two, तो टू से तो टू कैंसिल हो गया, zero F S less than equal to ये point seven nine point eight और ये रूट थ्री एंड ये तो आपका मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन हो गया, ये, ये हो गया आपका maximum static friction F S maximum, ये है ना।
तो ये रेंज निकाल ली हमने। नाउ इसमें जो अप्लाइड फोर्स है, applied force along inclined plane, inclined plane वो है आपका M G sine thirty, that means two G sine thirty. Two G की वैल्यू नाइन पॉइंट एट और साइन थर्टी की वैल्यू आपका हाफ, टू से टू कट गया, नाइन पॉइंट एट न्यूटन। सो आपका ये जो एम जी साइन थीटा थर्टी है ये बड़ा है, छोटा है किससे, एफ एस मैक्सिमम से, एफ एस मैक्सिमम से, दैट इज ये नाइन पॉइंट एट न्यूटन है और ये वाला है point seven multiplied by nine point eight multiplied by root three. Hence block will not move. और ब्लॉक मूव नहीं कर रहा क्योंकि अप्लाइड फोर्स जो है आपका वो इस मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन से छोटा है। यही तो सरका सकता है इस बॉडी को आगे चला सकता है ये वाला, लेकिन पीछे की तरफ जो फ्रिक्शन लग रहा है मैक्सिमम वो इतना लग रहा है और ये इससे छोटा है तो ब्लॉक सरकेगा ही नहीं, दैट मीन्स रेस्ट में रहेगा, block will not move. Therefore static friction acts on the block. So static friction जो होता है इसका कोई फॉर्मूला नहीं होता, ये ऑलवेज अप्लाइड फोर्स के बराबर। और स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है इसमें तो स्टैटिक अप्लाइड फोर्स कितना है आपका, M G sine thirty, that mean से सॉल्व करके आ रहा है नाइन पॉइंट एट न्यूटन। तो इसका आंसर होगा nine point eight newton, A choice. पढ़ते रहिए और खुश रहिए।